फर्दर और आगे वो कहते हैं, large areas officially designated as forest land, बहुत बड़े बड़े क्षेत्र जिन्हें आधिकारिक स्तर पर वन भूमि कहा गया है, फॉरेस्ट लैंड कहा गया है, are already virtually treeless, are already virtually treeless, inverted comma में लिखा है, क्योंकि ये जो वाक्यांश है इसको जैसे का तैसा ले लिया है ऑथर ने रिपोर्ट से, अपने शब्द नहीं डाले हैं उसने, अपने मन से उसने नहीं लिखा ये भाषा। He has taken out the language, he has copied the language and pasted it, and having done so he has marked it in inverted comma so as to draw your attention that the official report says situation is very, very, very bad. Officially designated, सरकारी स्तर पर जिन क्षेत्रों को वन क्षेत्र कहा गया है, इमेजिन, बाकी जो ऐसे बहुत से जंगल हैं जिन्हें वन क्षेत्र घोषित नहीं किया गया है, लेकिन ऐसे क्षेत्र जिसको वन क्षेत्र घोषित किया गया है, इसका मतलब यह है कि यहाँ वन ही रहेगा और वनों की किसी भी हालत में कटाई नहीं होगी, कोई निवास स्थान, मकान आदि नहीं बना सकता पेड़ों को काट कर। जब वन क्षेत्र घोषित होता है तो वहाँ किसी भी तरह की कटाई जघन्य अपराध है, उसके लिए काफ़ी अच्छी खासी पेनल्टी है, जेल की सज़ा है। उस सब के बाद भी, ऐसे कानूनों के बनने के बाद भी, these forest lands have become treeless. Treeless, पेड़ ही नहीं है वहां पर। और इसीलिए नानी पालकीवाला कहते हैं, it is with shameless, shamelessness and anguish, बहुत अफसोस के साथ ये कहना पड़ रहा। इसीलिए नानी पालकीवाला कहते हैं कि हमारे यहाँ कानून तो बनते हैं पर उसको कोई इज्जत नहीं देता, उसको कोई लागू नहीं करता। The actual loss of forest is estimated to be about 8 times the rate indicated by government statistics. ये सरकारी आंकड़े हैं। सरकारी आंकड़े के तहत 3.7 मिलियन एकड़ जंगल हर साल कट रहा है। नानी पालकीवाला का कहना है सच्चाई तो ये है कि एक्चुअल लॉस, वास्तविक नुकसान कितना है। सरकारी आंकड़े कुछ और बोलते हैं। सरकार हमेशा ऐसे आंकड़ों को ऐसे फिगर्स को, ऐसी संख्या को थोड़ा सा तोड़ मरोड़ के बताती है जहाँ पे उसकी बदनामी ना हो। तो उसने तीन दशमलव सात मिलियन कहा। वास्तव में ये संख्या और ज़्यादा है। Actual loss of forest is eight times, आठ गुना ज़्यादा है। वास्तव में जो जंगल का नुकसान हो रहा है प्रतिवर्ष, वो इस संख्या से आठ गुना ज़्यादा है। वास्तविक नुकसान, एक्चुअल लॉस मतलब वास्तविक नुकसान। एस्टिमेटेड, मैंने कहा आपको टू एस्टिमेट मतलब अंदाज लगाना, अंदाज होना। It is estimated to be about eight times the rate indicated by government statistics. Statistics मतलब आंकड़े, सरकारी आंकड़ों की तुलना में जो वास्तविक संख्या है वो आठ गुना ज़्यादा है। कल्पना करिए कितना विभत्स पर्यावरण के साथ खिलवाड़ हो रहा है और सरकार कुछ कर नहीं रही है। This is a very very challenging situation. हम लोगों के लिए एक बहुत बड़ी चिंता का विषय है। Next, Nani Palkhivala further writes, a 3-year study using satellite and aerial photography conducted by the UN warns that the environment has deteriorated so badly that it is critical. किन्हीं तीन वर्षों में यूएन ने अध्ययन किया और वो अध्ययन करने का जो तरीका था बड़ा वैज्ञानिक तरीका था। उसने सैटेलाइट्स की मदद ली और एरियल फोटोग्राफी की मदद ली, ऊपर से फोटोग्राफ, जिससे कि जंगल का आकार, जंगल का घनत्व और जंगल की कटाई बड़ी स्पष्ट दिखाई दे जाए। जंगल में घटते हुए पेड़ों की संख्या वो दिख जाती है, संख्या नहीं दिखती है तो एक औसत निकालने में बहुत सरलता होती। तो बड़े वैज्ञानिक तरीके से <coughs> बड़े वैज्ञानिक तरीके से किए गए रिसर्च के आधार पर, जिसे यूएनओ ने किया है, जिसमें सैटेलाइट और एरियल सर्वे की मदद ली गई, उसमें चेतावनी देता है यूएन। उस अध्ययन का परिणाम क्या? चेतावनी। किसको चेतावनी? मानव जाति को चेतावनी, सरकारों को चेतावनी। और चेतावनी क्या है? That environment has deteriorated so badly. वातावरण डिटोरिएट, मैंने आपको पहले बताया, गिरावट होना।
His health is deteriorating day by day. उसका जो स्वास्थ्य है वो दिनों दिन गिर रहा है। तो टू डिटेरियोरेट मतलब गिरावट होना। Your performance in the class is deteriorating every year. कक्षा में तुम्हारे जो परफॉर्मेंस है वह वर्ष दर वर्ष गिर रहा है। डिटेरियोरेट, देखिएगा इसकी स्पेलिंग। सो और डिटेरियोरेट हो रहा है, क्या डिटेरियोरेट हो रहा है? एनवायरनमेंट तो कुल वातावरण, और इतना गिरावट हो गई कि अब वो क्रिटिकल कंडीशन में आ गई। क्रिटिकल, क्रिटिकल आप जानते हैं, एक पेशेंट को जब हम अस्पताल ले जाते हैं तो सामान्य तकलीफ तो उसे जनरल वार्ड में रखते हैं, और फिर स्थिति और बदतर होती है कहीं तो उसके बाद उसे हम डॉक्टर आईसीयू में लाते हैं, और आईसीयू में भी जब सुधार नहीं होता और गिरावट होती है तो वो अंतिम पायदान रहता है जहाँ पर कुछ संभावनाएँ रहती हैं पेशेंट के सुधार की, वो कहते हैं क्रिटिकल केयर यूनिट, जहाँ पर व्यक्ति अपने स्वास्थ्य के ऐसी कगार पर पहुँच गया है कि वो अब गया तब गया की स्थिति हो जाए, तब वो कहलाता है क्रिटिकल। एक तो एक क्रिटिकल मतलब होता है आलोचनात्मक, आलोचनात्मक, और दूसरा होता है बहुत ही नाजुक। क्रिटिकल मतलब नाजुक। तो एक नाजुक स्थिति में जब आदमी पहुँच जाता है तो इस पार या उस पार कुछ नहीं कहता डॉक्टर, बचेगा कि नहीं बचेगा। और सामान्यतया अनुभव तो यही कहता है क्रिटिकल केयर यूनिट में जाने के बाद वहाँ से सकुशल जिंदा वापस आना आ, एक मिरेकल ही है, अजूबा ही रहता है। यही स्थिति यहाँ पर यूएन का अध्ययन बताता है कि जो वातावरण है वह अब क्रिटिकल स्तर पर पहुँच गया है, एक नाजुक स्तर पर पहुँच गया है। In many of the 88 countries investigated, ये जो अध्ययन हुआ था ये अट्ठासी दे, अट्ठासी देशों में हुआ था, 88 कंट्रीज। दुनिया में बाय the way कितने देश हैं? यूएन के जो मेंबर्स की संख्या है वो लगभग एक सौ बयानबे है। 192 countries are there in the world which are members of the UNO. तो 192 तो हैं ही, प्लस कुछ दो चार देश ऐसे भी होंगे जो शायद सदस्य ना हो, तो हम 192, 195 माने, उसमें से आधे देशों में का ये अध्ययन है। और जिन आधे देशों का अध्ययन है उसमें वैसे देश बहुत हैं जहाँ जो कभी वनों से आच्छादित थे। So a study of the 88 countries of the world showed that the condition has become critical. Condition of the environment has become critical. To investigate मतलब खोजबीन करना।
तो खोजबीन के बाद ये पाया गया, 88 देशों में खोजबीन की गई, रिसर्च किया गया, अध्ययन किया गया और पाया गया कि यहाँ की स्थिति दयनीय है, शोचनीय है, नाजुक है। There can be no doubt that the growth of the world population is one of the strongest factor distorting the culture of human society. बेशक, नो डाउट मतलब बेशक, इसमें कोई शंका नहीं है कि growth of the world population, दुनिया की तेजी से बढ़ती हुई जनसंख्या जो है, ये डिस्टॉर्ट मतलब जो रूप बदल रहा है, distorting the future of human society, मानव सभ्यता, मानव जाति का जो रूप बदल रहा है, उस रूप को बदलने में एक बहुत बड़ा फैक्टर, बहुत बड़ा योगदान किसका है? तेजी से बढ़ती हुई जनसंख्या का। इसके क्या मायने? तो on the one hand the author does accept that one of the major factors for today's environmental condition, which is fast deteriorating, is the fast growth in population. जनसंख्या की तेजी से वृद्धि जो है वह निश्चित रूप से वातावरण को खराब तो कर रही है और उसका एक मुख्य कारण है। भविष्य में मानव समाज का क्या रूप रहेगा, इसमें ये बढ़ती जनसंख्या की बहुत बड़ी भूमिका रहेगी। It took mankind more than a million years to reach first billion. अब देखिए जनसंख्या के आंकड़े के बाद आंकड़ों का खेल देखिए और आपकी आंखें खुल जानी चाहिए। It took mankind more than a million year to reach first billion. मानव सभ्यता को पहला बिलियन पहुंचने में, पहले बिलियन की संख्या को पहुंचने में 10 लाख वर्ष लग गए। 10 लाख वर्षों में विश्व की जो जनसंख्या है उसने बिलियन का फिगर टच किया। That was the world population around 1800। और ये कब की बात है? 1800 वर्ष, 1800 एडी, यानी आज से 200 वर्ष पूर्व। 200 वर्ष पूर्व 10 लाख वर्षों के स्पैन में पहले के दौरान 1800 ईस्वी में हमने पहली बिलियन हमारे यहाँ की जनसंख्या टच हुई, विश्व की जनसंख्या। लेकिन 1900 में स्थिति क्या हुई? 100 वर्ष बाद सौ वर्ष बाद एक और बिलियन संख्या जुड़ गई। 1800 में एक बिलियन थी 1900 में दो बिलियन हो गई। वही पहला बिलियन 10 लाख वर्षों में हमने छुआ, यहाँ दूसरा बिलियन 100 साल में हो गया। And the twentieth century has added another 3.7 billion. और 20वीं शताब्दी में, ये 1900 की बात है, 2000 में कितना हुआ? दो सन 2000 में 3.7 बिलियन हो गया। एक बिलियन को 10 लाख वर्ष, दो बिलियन को 100 वर्ष, और तीसरे तीन सौ, तीसरे सौ वर्ष में, दूसरे सौ वर्ष में, यानी 1900 से 2000 में हमने 3.7 बिलियन कर दिया। The present world population is estimated at 5.7 billion. और ये प्रेजेंट वर्ल्ड पॉपुलेशन की बात जब कर रहे हैं, so that is the year maybe 1994-95 when the article was written. So somewhere around 2000 AD, वर्ष 2000 के आसपास विश्व की जनसंख्या 5.7 बिलियन रही होगी। अब तो 20 साल उसको भी निकल गए। Every fourth day the world population increases by 1 million. हर चौथे दिन दुनिया की जनसंख्या 10 लाख से बढ़ जाती है। कल्पना करिए कितनी बड़ी बात, किस तेजी से जनसंख्या बढ़ रही है। पर जिस तेजी से जनसंख्या बढ़ रही है उस तेजी से क्या हम वे प्राकृतिक सुविधाएँ जो हैं वो उपलब्ध हो पा रही हैं? जिस तेजी से जनसंख्या बढ़ रही है उस तेजी से उनके लिए भोजन का इंतजाम, पानी का इंतजाम, ऑक्सीजन आदि आदि की व्यवस्था, ये सब प्राकृतिक चीजें हैं। और प्राकृतिक होते हुए भी इनकी अपनी एक सीमाएँ हैं, एक निश्चित संख्या है, एक निश्चित मात्रा है। They are not unlimited. Water is also limited, just as any other thing. And so you can imagine कि हर चार दिन में 10 लाख नए लोग, नए बच्चे पैदा हो रहे हैं। और ये संख्या तो अब बढ़ के और ज़्यादा हो गई होगी। आश्चर्य नहीं होगा यदि हम लेटेस्ट रिसर्च में पाएँ कि दो दिन में 10 लाख की संख्या को अब हम छू रहे हैं। So this is author accept कि one reason for the present problem for the ailing planet is growing population. As revolutionary, आज परसेप्शन मतलब सोच, मानव धारणाएँ, ह्यूमन परसेप्शन, मानव धारणाओं में ये जो क्रांतिकारी परिवर्तन आया है, mechanistic view to holistic view to ecological view, ये जो परिवर्तन हुआ है बड़ा क्रांतिकारी है, पहली बात। और this shift, मानव दृष्टिकोण में ये बदलाव जो है, इट इज एज इंपॉर्टेंट। देखिए तुलना किससे कर रहा है लेखक नानी पालकीवाला, कहते हैं ये जो शिफ्ट है सोच में, that shift is as important, as significant as Copernicus, the famous scientist who taught mankind in the 16th century that the earth and the other planets revolve round the sun. सन के चारों तरफ सूरज घूमता है। ये किसने कहा था सबसे पहले? वैसे तो भारतीय माइथोलॉजी में बहुत पहले ऐसा कहा गया, भारतीय पुराने, अ, प्राचीन भारतीय विज्ञान में, लेकिन दुर्भाग्य से दुनिया कुछ और सोचती थी। दुनिया सोचती थी कि सूरज घूमता है पृथ्वी के चारों ओर और इसीलिए सूरज उगता है और डूबता है। लेकिन कोपरनिकस, एक सोलहवीं शताब्दी का वैज्ञानिक, उसका कुछ और कहना था। उसने कहा कि पृथ्वी चारों तरफ घूमती है सूरज के, प्लैनेट्स चारों तरफ घूमते हैं सूरज के, सूरज स्थिर है। अब जो ऐसी सोच जो हजारों साल से चली आ रही थी कि सूरज घूमता है, उस सोच को बदलने की हिम्मत चाहिए। And Copernicus did that. He came out with very scientific evidence to prove that Earth revolved round the sun and not the sun revolved round Earth. That was a very revolutionary idea. It changed the entire world thinking. And so Nani Palkhivala says, this particular change of shift, this particular shift from mechanistic to holistic and then on to ecological is as important as the invention or the discovery by Copernicus, not invention, discovery by Copernicus. Copernicus की इस खोज की तरह ये भी एक उतना ही महत्वपूर्ण है जितना कि कोपरनिकस ने खोजा था। Who taught mankind? Mankind मतलब मानव जाति, काइंड मतलब दया नहीं है यहाँ पर, मैनकाइंड मतलब मानव जाति, आदमी, काइंड मतलब प्रकार, तो आदमियों के प्रकार अर्थात मानव जाति। मानव जाति in the sixteen century that the earth and the other planets revolve round the sun.
इतनी बड़ी बात है ये शिफ्ट, सोच में शिफ्ट होना, इकोलॉजिकल कारणों को समझना। For the first time in human history there is a growing world wide consciousness. दुनिया के इतिहास में पहली बार, मानव इतिहास में पहली बार लोगों में विश्वव्यापी जागरूकता आई है। वर्ल्ड वाइड विश्वव्यापी जागरूकता आई है मानव इतिहास में। और वो जागरूकता क्या है? That the earth itself is a living organism, कि जो धरती है, पृथ्वी है, वह स्वयं में एक जीवित अवयव है, एक जीवित संस्थान है, एक विशाल प्राणी है जिसके हम एक हिस्सा मात्र हैं। पृथ्वी स्वयं में एक प्राणी है, सजीव है, जीवित है, जीवित अवयव है, उसमें लाइफ है, पृथ्वी में लाइफ है। ये सोच अभी अभी आई है, पहली बार ये हुआ। There is a growing world wide consciousness that the earth itself, पृथ्वी स्वयं, इटसेल्फ मतलब स्वयं, is a living organism. Organism मतलब क्या होता है? अवयव, जीवित अवयव। कॉन्शियसनेस मतलब सजगता, समझ आना, जागरूकता आना। An enormous being of which we are part. Enormous मतलब विशाल, एक विशाल प्राणी है। बीइंग यानी प्राणी, human being, animal beings, being यानी प्राणी भी होता है। और बी से भी बीइंग बना है, बी ई बी माने होना, बीइंग माने हो रहा है। He is being treated for cancer, cancer के लिए को लेकर उसका इलाज हो रहा है। वहां पर बीइंग का दूसरा अर्थ है, और यहाँ बीइंग का अर्थ होता है ह्यूमन बीइंग मतलब मानव जाति, जिसका एक हम हिस्सा है, of which we are a part. Earth is also a living being. तो आपके लिए भी ये समझने की बात है कि पृथ्वी को भी एक जीवंत चीज माने, पृथ्वी कोई डेड चीज नहीं है, पृथ्वी में भी जान है। This planet has life in it. Because जब तक आप ये नहीं मानेंगे तब तक आपका धरती के प्रति नजरिया नहीं बदलेगा। So you have to accept, you have to put it in your mind very deeply that earth is a living organism of which we are a part, जिसका हम एकमात्र हिस्सा हैं।
The writer further says that it has its own metabolic needs and vital processes. See the sentence. It has its own metabolic needs and vital processes. Vital मतलब जिसमें जीवन हो। वीटा शब्द जहां भी आता है अंग्रेजी में वी आई टी ए, जैसे अन कहीं भी आता है, अन, यू एन अन शुरू में, तो वो बचे हुए शब्द का उल्टा है। बैलेंस, अनबैलेंस्ड, डन, अनडन। तो यू एन अन ऑपोजिट कर देता है शब्द के मीनिंग को। ऐसे ही यहां पर वीटा जो शब्द है, जो शुरू में आता हो यदि अंग्रेजी में, तो वीटा मतलब होता है लाइफ, विटामिन, विटैलिटी। और बॉर्न विटा शब्द भी इसीलिए बना है, जिसमें जो हमें जीवन दे, बॉर्न विटा जिसे हम खाते हैं, वाइटल। सो वाइटल मीन्स जीवंत। So the author says it has its own metabolic needs. It मतलब क्या? इट किसके लिए? प्रोनाउन है अर्थ के लिए। The earth has its own metabolic needs, मतलब इसकी कुछ आवश्यक प्रणालियां हैं। Metabolic, which, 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 which is, uh, inseparable, integral. It has its own metabolic needs and vital processes. और कुछ ऐसी उसकी प्रोसेस है धरती की जिन्हें संजोए रखना, सजा के संभाल के रखना और इज्जत देना बहुत जरूरी है। अर्थ की भी अपनी कुछ मेटाबॉलिक नीड्स हैं। शरीर की मेटाबॉलिक नीड्स क्या होती है? विटामिन देना, समय पे पानी देना, समय पे भोजन जाना, आ, कुछ एक्सरसाइज करके कुछ, आ, केमिकल तत्वों को सामने लाना, ये मेटाबॉलिक नीड्स कहलाती हैं बॉडी की। अर्थ की भी ऐसी ही कुछ मेटाबॉलिक नीड्स है, कुछ आवश्यकताएं हैं, कुछ ज़रूरतें हैं। उन्हें, उन ज़रूरतों को हमें संजोना होगा। We have to preserve. Preserve करना मतलब संजोना। And we have to respect, हमें उसे सम्मान देना होगा। अर्थात means what? What author must be trying to say? The author is trying to say, look my dear friends, look my dear people of the world, treat this earth as life, that it has its life. And just as you treat lively thing in different way, treat earth also as something which has life. Give it respect and give it and preserve.
its sanctity. उसे संभाल के रखो, संजो के रखो, संभालो और उसे सम्मान दो। Further he says the earth vital signs reveal, reveal माने दिखाना। विश्व की जो वाइटल साइन है, साइन माने चिन्ह, S I G N, sign माने हस्ताक्षर और साइन माने चिन्ह भी। विश्व के जो अति आवश्यक चिन्ह हैं, विश्व की अति आवश्यक जो चिन्ह हैं, वे बताते हैं कि एक मरीज के समान हो गया है। See the line, this is very touching and this is the message. The earth, earth का एपोस्ट्रॉफी एस, अर्थ के बाद एस लिखा है और उसके बीच में एक एपोस्ट्रॉफी है, उसे कहते हैं एपोस्ट्रॉफी कॉमा, मतलब का या की या के हिंदी में। अर्थ का, पृथ्वी का। तो पृथ्वी के वाइटल साइन ये प्रकट करते हैं, ये दिखाते हैं। टू रिवील माने बताना। A patient in declining health, कि एक मरीज के समान होगी धरती। कैसे मरीज के समान? जिसका स्वास्थ्य गिर रहा है। पृथ्वी जो है वो एक ऐसे मरीज के समान हो गई है जिसका स्वास्थ्य गिर रहा है। ये पृथ्वी के जो आवश्यक अंग हैं, अवयव हैं, उनसे पता लग रहा है, उनकी गतिविधियों से पता लग रहा है। जैसे शरीर के आवश्यक अंग लीवर, किडनी, आंख, हार्ट, इनके में गिरावट होती है तो हेल्थ में गिरावट होती है। तो ऐसी पृथ्वी के भी कुछ आवश्यक तत्व हैं, उनकी गिरावट से दिख रहा है, महसूस हो रहा है कि the health of the earth is declining, is falling. And so we have begun to realise our ethical obligations. और इस प्रकार इन कारणों से अब हमने अपने नैतिक कर्तव्यों को महसूस करना शुरू कर दिया है। एथिकल मतलब नैतिक, एथिक्स माने नैतिकता। Ethical, we have begun to ethical obligation, कर्तव्य। टू ओब्लाइज मतलब क्या करना? Oblige, I am oblige to you, मैं आपके प्रति ऋणी हूं। तो हम अब महसूस करने लगे हैं अपनी नैतिक जिम्मेदारी, अपने नैतिक कर्तव्य महसूस करने लगे हैं। किस ढंग के नैतिक कर्तव्य? कि अब हम अपने ग्रह को संरक्षित करें और इस प्रकार संरक्षित करें कि आने वाली पीढ़ी को विरासत के रूप में एक जिम्मेदारी से उन्हें सौंपें, आने वाली पीढ़ी को विरासत के रूप में अच्छी विरासत छोड़ के जाएं, ये अब महसूस करने लगे हैं। In English he says we have begun to realise, महसूस करना, टू रियलाइज मतलब महसूस करना। अब हम महसूस करने लगे हैं क्या? आवर एथिकल ऑब्लिगेशंस, अपनी नैतिक जिम्मेदारियां, to be good towards the planet, कि हम पृथ्वी के प्रति अच्छे नागरिक बने, अच्छे बने, एंड रिस्पॉन्सिबल ट्रस्टी, और एक जिम्मेदार क्या बने, ट्रस्टी बने, न्यायी बने, of the legacy to future generation. Legacy माने विरासत, आने वाली भावी पीढ़ी के को हम एक अच्छी विरासत दे जाएं। और ये विरासत किस बात की? ऐसी धरती जो बीमार न हो, ऐसी धरती जिसका स्वास्थ्य अच्छा हो, ऐसी धरती जो हरी भरी हो, ऐसी धरती जिसके साथ खिलवाड़ न किया जा रहा हो, जिनके आवश्यक जिसके साथ छेड़खानी न की जा रही हो, हम ऐसी धरती दें। आप समझ गए होंगे इशारा किस तरफ है। हम ऐसा क्या खिलवाड़ कर रहे हैं धरती के साथ? धरती के साथ हम क्या ऐसा मजाक कर रहे हैं जिससे कि धरती का स्वास्थ्य गिर रहा है? इस पर आगे चर्चा होगी। Right now you should know that Nani Palkhivala feels that in the recent past, particularly after the formation of Green Party in 1972 in New Zealand, people have become more and more aware of their duties towards the earth, the Mother Earth. They have started behaving little more responsibly and are conscious about the fact that we need to give to the next generation a better earth. An earth, a planet whose health is fine. Right? Thanks to the effort of a number of agencies in different countries. ये जो लिखा गया है इसके पीछे मकसद क्या है? केज के पास आने वाले हर आदमी के मन को झकझोर देना, उसमें ये फीलिंग लाना कि don't behave like animals, you are the most dangerous animal and you have come to see the animals here, you are yourself the most animal in behaviour. जानवर जैसा व्यवहार तो हम और आप कर रहे हैं जब हम धरती के साथ खेल रहे हैं, खिलवाड़ कर रहे हैं, खेल रहे हैं नहीं खिलवाड़ कर रहे हैं, उसके संसाधनों का दोहन बिना किसी सोच के कर रहे हैं व्यर्थ में, करोड़ों पेड़ों को काट रहे हैं, आदि आदि।
Inside the cage there is no animal but a mirror where you see yourself. ऐसा ये एक प्रयास है। This is one effort to create awareness among us. Like this, there are many other efforts being made all over the world now for the last few years. In different countries, many agencies are doing a lot of work to spread awareness that has now dawned upon the most dangerous animal in the world. और इस प्रकार जैसा प्रयोग लुसाका में केज के अंदर किया गया है लिखकर, इसी तरह की बहुत सारी बातें पूरी दुनिया में लिखी जा रही हैं। और विश्व के इन एजेंसियों को धन्यवाद देना चाहिए जिन्होंने विश्व के इस सबसे खतरनाक जानवर के प्रति एक नई जागरूकता लाई है। हम में एक नई जागरूकता लाई है। सबसे खतरनाक जानवरों के मन में एक नई न्यू अवेयरनेस, अवेयरनेस मतलब जागरूकता, टू डॉन अपॉन मतलब जागरूकता लाना। It dawned upon me, अचानक विचार आना। टू डॉन अपॉन मतलब विचार आना। तो it dawned upon the most dangerous animal in the world thanks to the effort by these agencies. What has dawned upon them? The idea that they are the most dangerous animals. So don't behave like animals. Now, man has realized, thanks to these efforts by agencies all over the world, that man has realized the wisdom of shifting from a system based on domination of one to based on partnership. इन सब प्रयासों का परिणाम क्या हो रहा है? जैसा प्रयास लुसाका में है, जैसा प्रयास ग्रीन पार्टी ने न्यूजीलैंड में किया, जैसा प्रयास 1987 में उस कमीशन ने किया, और ऐसे बहुत से ऐसे प्रयास हुए। इसका परिणाम क्या हुआ? Number one, man has become more aware. He has realized that he has to behave properly with the nature. And secondly, that there is wisdom. He has realized that there is wisdom in shifting from system based on domination to the one based on partnership. Underline that sentence. System based on domination to the system based on partnership. क्या अर्थ हुआ उसका? मानव ने महसूस कर लिया है इन सब प्रयासों के परिणाम स्वरूप कि डोमिनेशन मतलब दबाव आधारित प्रणाली। ये दबाव आधारित प्रणाली क्या है? Man is trying to dominate nature. आज नेचर वर्सेस मैन के बीच की लड़ाई में मैन लगातार ये बताने की कोशिश कर रहा है मानव कि हम आपसे ज़्यादा ताकतवर हैं। प्रकृति को बार बार ये बताने की कोशिश करता है कि हम तुमसे ज़्यादा ताकतवर हैं, हमको जो चाहिए हम प्रकृति से ले सकते हैं, और वो कर रहा है। लेकिन इसके परिणाम आ रहे हैं, दुष्परिणाम आ रहे हैं। AILING PLANET हो गया है, अस्वस्थ हो गया है धरती। तो उसने महसूस किया है कि डोमिनेशन के आधार पर जो प्रणाली है, सिस्टम है, उसको हटाया जाए और साझेदारी पर आधारित प्रणाली को लाया जाए। साझेदारी मतलब सहयोग, कोऑपरेशन, पार्टनरशिप। नेचर से हम कुछ लें और हम नेचर को कुछ दें, सहयोगी बने, नेचर के साथ उतनी ही छेड़छाड़ करें जितनी जरूरत है, जिसमें नेचर को नुकसान न पहुंचे, बस उतना ही करें। सो डोमिनेशन बेस्ड सिस्टम बनाम partnership based system, cooperation based system, ये शिफ्ट हुआ है। Mechanic view, holistic view, then ecological view. And here जो अभी तक आदमी सोचता था कि प्रकृति के मास्टर हम हैं, हम मालिक हैं इस धरती के, प्रकृति तो हमारी मुट्ठी पर है, अब वो सोच बदल रही है। अब मैन सोचने लगा है, महसूस करने लगा है, अनुभव करने लगा है कि प्रकृति के हम मालिक तो नहीं हैं भाई, ज़्यादा से ज़्यादा तो हम प्रकृति के साथ पार्टनर हैं। प्रकृति हमें डोमिनेट ना करे। प्राचीन काल की बात करिए, go back to hundreds and crores of years, प्रकृति used to dominate us, nature used to dominate us. We used to run away from nature, you remember, as nomads. जंगली पुरुष जब हम हजारों साल पहले थे तो हम प्रकृति से भागते थे, बिजली से, पानी से, बदलते हुए मौसम से घबराकर केव में छुपते थे। इस समय प्रकृति डोमिनेट करती थी। आज हम डोमिनेट कर रहे हैं। उस समय भी जो बुराइयां थी तो हमने डोमिनेट करना शुरू किया, लेकिन अब हम इतना ज़्यादा डोमिनेट कर रहे हैं कि अर्थ के साथ खिलवाड़ हो रहा है। So now the time has come, we must believe in partnership. सहयोग की भावना हम लाएँ, ये अब जरूरी हो गया है। उसने महसूस किया है कि डोमिनेशन आधारित प्रणाली से बेहतर है साझेदारी आधारित प्रणाली। Next word is perception. To perceive is a word, P E R C E I V E, to perceive. Perceive मतलब दूर की गहराई में सोचना, दूर तक जाना सोच में। टू परसीव, उससे बना परसेप्शन। परसेप्शन मतलब दृष्टिकोण। I perceive that overall result will be average. मुझे लगता है कि कुल परिणाम जो है वो औसत रहेगा। I perceive. Perception, his perception toward life is very good. जीवन के प्रति उसका नजरिया, उसका दृष्टिकोण बहुत अच्छा है, वो है perception. You must have good perception towards life. जीवन के प्रति तुम्हारा नजरिया अच्छा होना चाहिए, दृष्टिकोण अच्छा होना चाहिए। Next word that is important, to revolve, R E V O L V E. To revolve मतलब मूव अराउंड, किसी के चारों ओर घूमना। Earth revolve round the sun. Who discovered it? Copernicus, a Polish खगोल शास्त्री, पोलैंड का एस्ट्रोनॉमर था। उसने ये खोज निकाली कि पृथ्वी घूमती है सूरज के चारों तरफ। उसके पहले क्या सोचा जाता था कि सूरज घूमता है पृथ्वी के चारों तरफ। ये पहली बार कोपरनिकस ने डिस्कवर किया। What is the difference between discover and invention? Discover करना मतलब कोई चीज जो ऑलरेडी है अस्तित्व में, उसकी सच्चाई को सामने निकाल देना। जैसे कोपरनिकस ने सच्चाई सामने निकाली, सूरज पहले से है, पृथ्वी पहले से है, तो उसने सच्चाई सामने निकाली कि पृथ्वी घूमती है। ऐसी सच्चाई को सामने निकालने पर क्या कहते हैं? डिस्कवर। और इन्वेंशन मतलब नई चीज को इसी ईजाद करें, तो नई चीज का कोई सा आविष्कार करें तो उसे कहते हैं इन्वेंशन, माने आविष्कार, और डिस्कवरी माने खोज। कोलंबस इन्वेंटेड अमेरिका और discovered America. Columbus discovered America. Penicillin और कोविड 19 was invented, not discovered. So परसेप्शन चेंज, जो पूरा दृष्टिकोण बदल गया जब ये दुनिया में को मालूम हुआ कि earth moves round the sun. तो the whole perception change. To revolve मतलब घूमना, earth revolve round the sun. Next word that we have is very important and that is to preserve. Preserve करना मतलब किसी चीज को संरक्षित करना, बचा के रखना। Human life has to be preserved by preserving the environment. मानव जीवन को हमें संरक्षित करना है। कैसे? वातावरण को संरक्षित करते हुए। वातावरण को बर्बाद करके मानव जीवन संरक्षित नहीं हो सकता, मानव जीवन बचाया नहीं जा सकता। इसीलिए टू प्रिजर्व से बना है let us preserve this in the fridge. कुछ चीज हमें बचा के रखना हो तो हम फ्रिज में उसे क्या करते हैं? प्रिजर्व करते हैं। और उसी से एक शब्द बना है प्रिजर्वेटिव। प्रिजर्वेटिव ऐसा केमिकल जिसको कुछ चीज़ों में डालें तो वो जल्दी खराब नहीं होती। जैसे अचार वगैरह बनता है, शरबत बनता है, और शरबत सालों साल सॉस रहता है, सालों साल sauce for years, sauce and juice and all those things, bottle juice, they remain intact because of preservative. उसमें ऐसा केमिकल रहता है जो संरक्षण का काम करता है। तो प्रिजर्व से बना preservative. Next, to reveal. I told you about this word. To reveal माने दिखाना। He was talking to me on phone but did not reveal his identity. वह मुझ पे फोन पर बात कर रहा था लेकिन उसने अपने परिचय नहीं दिया, अपने बारे में नहीं बताया। टू रिवील मतलब दिखाना, सामने लाना। He did not reveal the truth. Police ने उस पर बहुत दबाव बनाया, but he did not reveal the truth. Police ने बहुत दबाव बनाया लेकिन उसने सच्चाई नहीं दिखाई, सच्चाई सामने नहीं लाई। To recall, call and to recall. Recalling is a very <coughs> recalling is a very important quality for good students. आपने कुछ याद कर लिया लेकिन समय पर उसे दिमाग से नहीं ला पाते, तो ऐसा ज्ञान क्या काम का।
समय पर उसका उपयोग कर लिया जाए, वो तभी संभव है जब समय पर आप उसको रिकॉल करें, समय पर उसे सामने लाएँ। याद तो कर लिया बट could not recollect, समय पर याद नहीं आया तो ऐसा याद करने का क्या उपयोग। उसी से बना है recollection. Recollect, recollect whether I had given you money. जरा याद करो कि क्या मैंने तुम्हें पैसा दिया था। Ronaldo has been recalled into the team. Ronaldo को टीम में वापस बुला लिया गया। Recalled. Bumrah has been recalled in the team. वहाँ पर देखिए रिकॉल का दूसरा अर्थ है वापस बुलाना। और एक मैं बता रहा हूँ रिकॉल करना मतलब उसको पुनर्स्मृति में लाना, याददाश्त में लाना सामने। I cannot recall that I had been to Delhi. मुझे याद नहीं आ रहा कि मैं कभी दिल्ली गया था। Right, so this is recall. Next word for your understanding is to set up. Let us set up a camp. To set up माने स्थापित करना, स्थापित करना। So I set up a school, मैंने एक स्कूल स्थापित किया। सेट अप। सेट आउट मतलब यात्रा शुरू करना। He set out for a long journey. So set up means स्थापित करना, किसी चीज को एस्टैब्लिश करना। He has set up a huge, uh, huge university. एक बहुत विशाल यूनिवर्सिटी की उसने स्थापना की है। Next word that you have is holistic. ये शब्द तीन चार बार आपने पढ़ा और कई प्रश्नों के उत्तर में आएगा ये holistic, H O L I S T I C. Holistic मतलब होता है कंप्लीट, समग्र, संपूर्ण, कॉम्प्रिहेंसिव, सब कुछ नजरिए से, संपूर्ण दृष्टिकोण। You must have a holistic view of the world. दुनिया को समग्र दृष्टि से देखो, एक ही नजरिए से मत देखो। हो सकता है सब बुराई ही दिखाई दे, हो सकता है कुछ अच्छाई ही दिखाई दे, बुराई ना दिखे, वो दोनों गलत है। हो सकता है निराशावादी विचार ही आए, हो सकता है बहुत ज्यादा अति उत्साहित हो जाएँ आप। No, make a holistic view. अच्छा बुरा सब नजरिए से, समग्र दृष्टि से सोचना, उसे कहते हैं होलिस्टिक, कंप्लीट, संपूर्ण दृष्टिकोण।
स्लो डाउन, स्लो मतलब आपको मालूम है, कार को धीमा करना, इसको कैसे बोलेंगे? कार को धीमा करो, slow your car, no. Scooter को धीमा धीरे करो तो हम कहेंगे <coughs> slow down your car, slow down your speed, slow down your speech. बहुत तेजी से आप बोल रहे हो, मैं आपको कहता हूं धीरे धीरे बोलें, स्लो डाउन योर स्पीच, थोड़ा धीरे करें। तो वहां पे डाउन शब्द आएगा। डाउन का मतलब नीचे नहीं है, यहाँ पर स्लो और डाउन मिलाकर एक अलग शब्द बनता है जिसका अर्थ होता है धीमा करना, स्पीड कम करना। Next word that we have is unsustainable. एक तो सस्टेनेबल डेवलपमेंट, ऐसा development <coughs> which can be supported, supported for n number of years, and another development is unsustainable, जिसे हम लगातार सपोर्ट नहीं कर सकते, which can't be supported, जिसका पोषण ना किया जा सके। So unsustainable, that's another word. Impair मतलब नुकसान पहुंचाना, और उससे बना है impaired. Impaired मतलब हार्म, नुकसान पहुंचाया, impaired. Then last word that we have is to disappear, गायब हो जाना। टू अपीयर माने दिखाई देना और टू डिसअपियर माने गायब हो जाना। This with the darkness around that thief disappeared. जैसे अंधेरा हुआ चोर गायब हो गया, लुप्त हो गया, छिप गया।